ये मैं लगा रहा हूँ मटरों के अंदर पानी यहाँ पर इस तरीके से ये टूल्स हैं जो कि पानी लगाने के लिए ये हमने उपयोग किए हैं। और यहाँ पर अगर मैं इसको छोड़ूँगा तो ये पानी फैलेगा इससे। हेलो गाइस, आज आपको दिखाने वाला हूँ कि मटर के अंदर पानी किस तरीके से लगाया जाता है और किस जुगाड़ से लगाया जाता है मटर के अंदर पानी। तो वीडियो पर बने रहे और पूरी देखें और समझे कि मटर को पानी किस तरीके से लगाया जाता है।
सबसे पहले हम पाइपलाइन को इस तरीके से बिछा लेते हैं और पाइपलाइनों को एक दूसरे से अटैच कर कर और उसके ऊपर एक नोजल लगा देते हैं और सभी पाइपों के ऊपर इस तरीके से नोजल लगा देते हैं। बस दो पाइपों के बाद हम एक नोजल लगाते हैं। आप चाहे जितनी लगा सकते हो, चाहे आप हर एक पाइप के बाद अब एक नोजल लगा सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर मैं यहाँ पर इस नोजल को इस तरीके से लगा देता हूँ और सभी पाइपों के ऊपर हमें इस तरीके से नोजल लगाकर चला जाता हूँ इंजन के पास। और यहाँ पर सभी नोजलें लग चुकी हैं।
अब फ़िलहाल जा रहा हूँ मैं इंजन को स्टार्ट करने और ये सभी चीज़ तो फिट हो चुकी है इस तरीके से। और पाइप हमने पूरा वहाँ तक बिछा दिया, मेरे पीछे आप देख सकते हो कि वहाँ तक मैंने पाइप बिछा दिया है और उसके बाद मैं इंजन स्टार्ट करने जा रहा हूँ।
इंजन को स्टार्ट कर देता हूँ मैं और उसके बाद सभी नोजलों के अंदर इस तरीके से धीरे धीरे पानी निकलने लग पड़ता है और प्रेशर भी बनने लग पड़ता है। इस प्रेशर के अंदर मतलब इस पाइप के अंदर प्रेशर बनने लग पड़ता है और इस नोजलों के अंदर भी। और उसके बाद जैसे ही प्रेशर बनेगा और ये नोजलें घूमेंगी और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पानी चलना स्टार्ट हो चुका है और आगे वाली नोजलों में आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी पानी स्टार्ट हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो कि पानी लगना स्टार्ट हो चुका है मटर के खेत के अंदर। और उसके बाद
और आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी सिंपल ट्रिक से जो हमारे मटर हैं उनको पानी लग जाएगा। फिलहाल इनको ज़्यादा पानी नहीं लगना देना चाहिए, नहीं तो अगर ज़्यादा पानी लगेगा तो ये मटर हमारे जो सूख जाएंगे, क्योंकि इनको ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। और पानी ऐसे धीरे धीरे करके इन मटरों को लगता रहेगा इस खेत के अंदर।
यहाँ पर इस तरीके से। और अगर इस मटर के अंदर ज़्यादा पानी लगा दिया जाएगा तो ये मटर सूख जाएंगे। तो इसलिए हमने ये छोटे छोटे जो हैं जो कि टूल्स हैं जो कि पानी लगाने के लिए ये हमने उपयोग किए हैं। और यहाँ पर अगर मैं इसको छोड़ूंगा तो ये पानी फैलेगा इससे।
ये देखो पूरा राउंड राउंड घूम रहा है ये पानी। और इसके नीचे से मैं आपको आगे आगे दिखाता हूँ। और यहाँ पर देखो ये भी लग रहा है यहाँ पर पानी कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर भी लग चुका है फ़िलहाल। अब हम यहाँ पर इसको इंजन को बंद करेंगे तो आगे भी पाइप लगाएंगे। और यहाँ पर पूरी तरीके से यहाँ मटर को पानी लग चुका है। बस पानी मटर को इसी तरीके से लगाया जाता है, ना कि खुला पानी छोड़कर। और मटर को पूरा पानी लग चुका है यहाँ पर। और ज़्यादा तो नीचे पानी नहीं जाना चाहिए, ये तो हमारा मटर है वो सूख जाएगा।
तो आप देख सकते हो कि मेरे पीछे पानी है, लग रहा है मटर के खेत में मटर को पानी। अगर ज़्यादा पानी लगा दिया जाए ना अगर खेत में तो ये मटर सूख जाएंगे। तो मटर को थोड़ा थोड़ा पानी देने के लिए इस चीज़ का उपयोग किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर पहली बार है तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं अगले किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.